मद्यप्रदेश के बैतूल में पिछले दो दिनों से भारी बारिश के चलते नदी नाले उफान पर है। क्षितिक रस्त होने से तापती नदी का पानी किसानों के खेत में पहुँच गया है। और इस बैराज से पानी पाइपलाइन के माध्यम से बैतूल लाया जाता है। बैराज खितिक रस्त होने से तापती नदी का पानी खेतों में जा रहा है। जिससे फसलों को भी नुकसान हो सकता है। इस इस्तितिका जायजा लिया जाएगा। बार्ती न्यूज क्योंकि अभी पानी है तो अभी समझ नहीं आ रहा है क्योंकि खेत के बाजू का जो मिट्टी का खेत का कटा हुआ है उसके बाद ही हम बता पाएंगे विजिट करने के बाद ही कि कितना उसका हिस्सा डेमेज हुआ है अभी बाकी structure concrete का जो structured है वो अभी हमें लगता कि अच्छे हाला पना जो खेत का मिट्टी वाला इससा बहार और अभी हमने इसके लिए चंद्रा अतलब चंद्रा लिमिटेड को जो रायपूर की कंपनी है उनको हमने नोटे जारी भी कर दिया है इस समझ में हम एक दो दिन में जो भी कारवाई होगी इससे हम आवगत कराएंगे और इस बार हमने collector sir को भी अभी सूचित कर दिया है collector sir के माद्यम से जो भी कारवाई होगी हम लोग कारवाई करेंगे यह लगवा साथ परोड की लागा से बना था लगवाग इसको बने हुए तीन साल हो गए है इसको जो डेमेज़ होगा उस पर हम लोग देखेंगे कितना structure उसमें डेमेग हुआ है कि नहीं हुआ है क्योंकि अभी पानी बहुत ताव लेगा है तो अभी अपर अपर लेवल बर देखरा हम उसका नीचे का बेसिक जो इसका पानेशन है सही है कि निगो सब चीज हम लोग पानेशन मोग देखेंगे मोग देखेंगे बारे मोग जोगा है